दोस्तों, अगर आपके ऐसी बोट की स्टॉर्म वाली स्मार्ट वॉच है और आपके स्मार्ट वॉच में Notification व्हाट्सएप वाले नहीं आते हैं तो आपको इस वीडियो में पूरा हम सॉल्यूशन प्रोवाइड करेंगे कि कैसे Notification को व्हाट्सएप वाले को ऑन करें ताकि आप भी अपने स्मार्ट वॉच में व्हाट्सएप के Notification को देख पाएं। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहें।
सबसे पहले आपको मैं इस प्रॉब्लम का एक डेमो करके दिखाता हूँ। तो आप देखेंगे अभी के केस में मैंने अपने स्मार्ट वॉच को बोट की प्रो गियर ऐप के साथ सिंक कर रखा है। तो अगर आपको एक बार ओपन करके भी दिखाऊँ तो आप देखेंगे यहाँ पे वो सिंक है और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर मैं व्हाट्सएप पे कोई मैसेज भेजूँ तो वो मेरी स्मार्ट वॉच में फ्लैश नहीं करेगा। तो अभी के लिए आपको मैं करके भी दिखाता हूँ उसका डेमो, ताकि आपको भी आइडिया लग जाए कि ये प्रॉब्लम क्या है। तो अभी मैं इसमें जाता हूँ दूसरे फ़ोन में और इस फ़ोन में एक हेलो का मैसेज भेजता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पे एक Notification आया हेलो करके और यहाँ पे शो भी कर रहा है उसका मैसेज। बट स्मार्ट वॉच में देखेंगे मुझे कोई भी Notification शो नहीं करेगा। अगर मैं इस तरीके से आऊँ तो यहाँ पे कुछ भी शो नहीं कर रहा है। तो अगर आपके फ़ोन में भी यही प्रॉब्लम है और आपको समझ नहीं आ रहा है इसका कैसे सॉल्यूशन निकालें, तो आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ ये प्रॉब्लम क्यों आती है और कैसे इसको रिजॉल्व करें। तो इसके लिए आपको करना क्या होता है, आपको पहले अपनी प्रो गियर ऐप पे जाना है। फिर आप देखेंगे यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे। अगर आप देखेंगे डिवाइस में जाएंगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा एस एन एस अलर्ट वाला, और इसको जाके आपको क्या करना होता है, इसको अलाउ करना होता है। जैसे ही आप इसको अलाउ करेंगे तो आपको पूछेगा आपको व्हाट्सएप का Notification चाहिए, आप इसको अलाउ कर दीजिए, फेसबुक का भी कर दीजिए, एस एम एस का भी कर दीजिए, ईमेल का भी कर दीजिए, और आपको कैलेंडर का भी चाहिए तो उसको भी कर दीजिए। जब आप इसको ओके करेंगे तो उसके बाद वो सिंक हो जाएगा और यहाँ पे दिखाएगा एस एन एस अलर्ट अब ऑन है। और इसको ऑन करने के बाद अगर अब मैं टेस्ट करूँ तो आप देखते हैं कि क्या वो वर्क करता है या नहीं। तो फिर से मैं सेम एक मैसेज भेजता हूँ और टेस्ट करते हैं कि वो उसका Notification अब मेरी स्मार्ट वॉच में आता है या नहीं। तो यहाँ पे तो आ गया है, अब इसको चेक कर लेते हैं। अगर मैं आपको शो करूँ तो उसके बाद भी अगर मैंने यहाँ पे ऑन करके एस एन एस अलर्ट को, उसके बाद भी नहीं आया। अब इसका रीज़न क्या है वो आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ। बहुत सारे फ्रेंड्स के भी ये प्रॉब्लम रहती है कि वो अपने प्रो गियर ऐप में इसको ऑन तो कर देते हैं एस एन एस अलर्ट को, जैसे मैंने आपको ऑन करके दिखाया, बट उसके बावजूद भी आपको व्हाट्सएप वगैरह के Notification नहीं आते हैं। तो आपको करना क्या होता है, आपको अपने फ़ोन्स की सेटिंग में जाके जहाँ पे Notification का अलर्ट का ऑप्शन होता है उसको जाके एक्टिवेट करना होता है। अगर आप उसको ऑन नहीं करेंगे तो आपके स्मार्ट वॉच में इसके Notification नहीं आएंगे, चाहे आपने यहाँ से एस एन एस अलर्ट को ऑन कर दिया हो। तो वो कहाँ पे ऑप्शन होता है वो आपको मैं जाके अब दिखाता हूँ। तो अगर आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाएंगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा आपके फ़ोन में ऐप्स का। अगर आप ऐप्स में क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई देगा मैनेज ऐप्स। जब आप उसको मैनेज ऐप्स में क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे अपनी बोट की प्रो गियर वाली ऐप को सर्च करना है। जैसे आप देखेंगे इसको जाके ओपन करेंगे और आप यहाँ पे देखेंगे ऐप परमिशंस में आपको यहाँ पे जाके अगर आप देखेंगे एस एम एस वाला अभी ऑफ हो रखा है। जैसे भी इसको आप ऑन करेंगे, आप बाकियों को भी ऑन कर दीजिए Notifications के लिए, आप इन सबको ऑन कर दीजिए। और इसके बाद आपको करना क्या है, इन सबको ऑन करने के बाद भी आप अगर अभी व्हाट्सएप पे अगर मैं इस पर मैसेज भेजूँ अपने फ़ोन पे तो यहाँ पे इसका Notification नहीं आएगा। उसके बाद आपको करना क्या होता है, आपने अपने ऐप में तो एस एन एस अलर्ट को ऑन कर दिया, आपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाके भी ये जो मैंने आपको दिखाया ऐप परमिशंस में जाके भी यहाँ पे एस एम एस को अलाउ कर दिया। उसके बाद आपको करना क्या है, आप अपने इस ऐप को एक बार किल कर दीजिए। जैसे मैं एक बार इसको किल कर देता हूँ और किल करने के बाद अब अगेन मैं इसको एक बार सिंक कर देता हूँ फिर से। तो जब अब फ्रेश सिंक होगा आपके स्मार्टफोन के साथ इस स्मार्ट वॉच का, तो आप देखेंगे अब इसमें Notification आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो यह भाई सिंक हो चुकी है स्मार्ट वॉच। अब मैं फिर से एक बार एसएमएस भेजता हूँ व्हाट्सएप वाला और टेस्ट करके देखते हैं कि वो वर्क करता है या नहीं, और फिर आपको मैं बताता हूँ कि आप मैसेज को रीड कर सकते हैं या नहीं। तो मैंने मैसेज भेज दिया एक बार, आ, मैंने भेज दिया अपने फ़ोन पे और टेस्ट कर लेते हैं कि मैसेज जाता है या नहीं। तो मैंने मैसेज भेजा है यहाँ पे, तो आप देखेंगे यहाँ पे आया हेलो वाला, और आप देखेंगे यहाँ पे भी शो कर रहा है रविकांत हेलो। तो इस तरीके से आपका ये वर्क करता है। एक दो बार और ट्राई कर लेते हैं। मैं कुछ को लिख के भेजता हूँ, how are you करके लिख के भेजते हैं और टेस्ट कर लेते हैं कि ये भी आपको Notification अब आता है या नहीं। तो अगर मैं फ़ोन को साइड भी कर दूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे आना स्टार्ट हो गया Notification. तो आप देखेंगे इस तरीके से आप रीड भी कर सकते हैं कि किसके एंड से आया है, टाइम भी शो करेगा। रविकांत नाम का कोई पर्सन है, उसके फ़ोन से एसएमएस आया है how are you, और आप यहाँ पे मैसेज को रीड भी कर सकते हैं। एक चीज़ क्लियर कर दूँ, बस आपको Notification आता है व्हाट्सएप का या जिसके भी आपने Notification ऑन करके आप रिप्लाई नहीं कर सकते हैं, आप बस मैसेज को रीड कर सकते हैं बट रिप्लाई नहीं कर सकते। तो अगर आपको वापस आ जाऊँ जैसे, तो अगर आपको देखना है आपके फ़ोन में में कौन कौन से व्हाट्सएप मैसेज आए हैं तो उसके Notification के लिए आप यहाँ पे जाएंगे। आपको दिखाऊँ तो एक बार यूँ करके फिर से मेन स्क्रीन में आते हैं। अगर आप यूँ करेंगे तो आपको शो करेगा कि आपको how are you करके मैसेज आया रविकांत के एंड से ग्यारह तीन पे। तो वैसे अगर आपको और भी मैसेज आए होंगे लोगों के तो आप देख सकते हैं, और उसको आप क्लियर करने के लिए यहाँ पे जब डिलीट पे क्लिक करेंगे तो वो सारे Notification क्लीन हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप Notification को ऑन कर सकते हैं जो आपको मैंने स्टेप्स बताए।
अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं, हम आपको जरूर रिप्लाई करेंगे। अगर आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।